नमस्कार दोस्तों हमारे यूटुब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम बहुत ही इंपॉर्टिट विश्य पर बात करने वाले हैं अगर हमें इस बारे में नहीं पता होगा तो हम बहुत कुछ खो सकते हैं हर इंसान के जीवन में ये घटित होता है लेकिन आप इ जीवन में क्या खटनाईयां आ सकती हैं तो आपको इसका क्या उपाय करना चाहिए और कि सुम्र में आपको अपने मकान को बनाना चाहिए सारी बातों की बारे में मैं आज आपको बताने जा रही हूं आप इस वीजियो में एंड तक बने रहेगा आपको बहुत ही बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए और अगर बनाना चाहिए तो किस उम्र में बनाना चाहिए ताकि आपको शनी के अच्छे रिजल्ट मिल सकें आप शनी की बूरी दिश्टी से बस सको दोस्तों इस टॉपिक के मैंने अलग लग वीजियो बनाए हैं बारा भाव की अलग लग वीडियो हैं आपके शनी देव आपकी कुंडली के किस भाव में बैठे हैं आप उस भाव को लेकर वीडियो को देख सकते हैं आपको रिजर्ट अवश्य मिलेगा दोस्तों हर व्यक्ति के लिए रोटी कपड़े का जुगार होने के बाद मुख्य वज़ा सिर्फ म मकान की रह जाती है रोटी से पेट भर जाएगा कपड़े से तंड ढख जाएगा लेकिन सुरक्षी जीवन जीने के लिए हर चोटी या बड़े मकान की आवशक्ता प्रतेक व्यक्ति को होती है मकान बनाना असान नहीं होता बहुत से व्यक्ति धन का अभास होने की कारण मक जरूर बनवा लेते हैं दोस्तों आपके मकान का संबंद आपकी कुली में बैठा शनी दिधारित करता है शुब और शुब रिजल्ट उसी के अकॉर्डिंग मिलते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे जब शनी आपके दूसरे भाव में हैं ऐसे जातकों को छो का मकान जरूर बना लेना चाहिए लिकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको मकान उस समय बनाना है जब आपके चौते और आटवे भाव में राहु ना हो अगर आपके वर्ष फल में राहु चोते और अस्टम भाव में नहीं हैं तो आपको उस वर्ष में अपने मकान का निर्मान कर लेना चाहिए आपको शनी देव की कृपा मिलेगी आपके सारे काम बनने लगेंगे आपके लिए धन प्राप्ती के योग बन जाएंगे और आपको पैत्रिक संपत्ती भी मिलेगी अगर आपके शनी दूसरे भाव में हैं तो आप अपने पिता के संरक्षन में धन अरजित कम कर पाएंगे अगर आप अकेले अपने दम पर काम करते हो तो आप सफलता की उचाईयों तक जरूर पहुंच सकते हो तो दोस्तों अब तक अगर आपने अपना मकान नहीं बनाया है तो सभी उपायों को छोड़को सबसे पहले आप अपना मकान बनवाईए अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके धन्यवाद दोस्तों